Hello everyone, welcome to your YouTube channel Science Foundation. आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा।
तो काफ़ी ज़्यादा जो है स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर आपने BSc 1st year का syllabus तो बता दिया, परंतु अभी जो है सेमेस्टर सिस्टम हो गया है, तो आप हमें जो है सेमेस्टर फ़र्स्ट सेमेस्टर का syllabus बताइए। तो आज की इस वीडियो में Bsc 1st year का फ़र्स्ट सेमेस्टर का syllabus अपन देखने वाले हैं। और ये जो सेमेस्टर सिस्टम है काफ़ी अच्छा है, क्योंकि इसमें आपको जो है ज़्यादा लोड नहीं पड़ेगा पढ़ने पर, क्योंकि आप सभी ने देखा होगा कि जैसे ही Bsc की एग्ज़ाम लगती है तो पूरा syllabus आता है, और पूरा syllabus जो होता है उसको कवर में करना काफ़ी जो है हार्डफुल हो जाता है। स्टूडेंट पहले तो पढ़ाई करते हैं नहीं, और लास्ट में जाके वो एक महीने में उठाते हैं किताब, तो पूरे syllabus को पढ़ना काफ़ी जो है नामुमकिन सा हो जाता है। तो यहाँ पर जो है फ़र्स्ट सेमेस्टर के अंदर आपका जो है 50% syllabus होगा और सेकंड के अंदर 50% syllabus होगा। अर्थात अब से पहले जो आपका पूरा syllabus था, अब से पहले आपका जो पूरा syllabus था उसका 50% तो आपके फ़र्स्ट सेमेस्टर में लागू होगा और उसका 50% सेकंड में होगा, ठीक है। और दोनों के जो सेमेस्टर के नंबर हैं उनको जोड़ के आपके जो है फाइनल आपका रिजल्ट निकाला जाएगा, ठीक है, फाइनल रिजल्ट निकाला जाएगा। तो देखिए यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ मैं आपको syllabus के बारे में बताता हूँ। तो देखिए हेलो स्टूडेंट्स, आपको इस पोस्ट में Bsc 1st year syllabus के बारे में देखने को मिलेगा, जो कि आपको हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में मिलेगा और आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जो है इस syllabus को देख लेना है, फिर मैं आपको बताऊंगा कि डाउनलोड कैसे करेंगे। तो आप इसको आराम से डाउनलोड भी कर लेना। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, और ये syllabus 2024 के अनुसार है। सब्जेक्ट आपके पता हो तो आपको तीन होती है। सबसे पहली सब्जेक्ट chemistry होती है और इसके chemistry के आपके तीन पेपर लगते हैं, organic chemistry, inorganic chemistry and physical chemistry, ठीक है। इसके बाद में आपकी दूसरी सब्जेक्ट है वो है बॉटनी, ठीक है, इसके भी तीन पेपर आपके लगते हैं। और तीसरी सब्जेक्ट है जूलॉजी, इसके भी आपके जो है तीन पेपर यहाँ पर होते हैं। तो सबसे पहला जो है मैं लेता हूँ chemistry. chemistry के बारे में देखते हैं यहाँ पर आपको कितना कुछ यहाँ पर पढ़ना है और कितना नहीं पढ़ना है। तो देखिए chemistry में तीन पेपर होते हैं और प्रत्येक पेपर में पाँच यूनिट होती है, जो कि नीचे आपको विस्तार से बता रखा है हिंदी और इंग्लिश दोनों में। तो यहाँ पर सबसे पहली सब्जेक्ट बताता हूँ मैं chemistry का, फर्स्ट पेपर ऑर्गेनिक chemistry होता है। और ऑर्गेनिक chemistry में आपकी फर्स्ट यूनिट होती है स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग, ठीक है, स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग। तो देखिए हिंदी मीडियम वालों को इंग्लिश समझ में आ रही होगी, अगर नहीं आ रही है तो अपन जो है हिंदी में भी नीचे देखेंगे। तो पहले देखिए स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग, दूसरा है आइसोमेरिज्म और तीसरा है एल्किन्स और डाइइन तथा एल्काइंस, ठीक है। और चौथी यूनिट आपकी है यहाँ पर देखिए चक्रीय एल्केन तथा एरोमेटिकता, ठीक है, इंग्लिश में भी है और हिंदी में भी है, ठीक है। अब क्या है कि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट मेरे पास ज़्यादा हैं तो हिंदी मीडियम में मैं आपको बताऊंगा, इंग्लिश में भी बता रहा हूँ। देखिए एल्किल एंड एरिल हैलाइड्स, इनके बारे में आपको देखना है। अब यहाँ पर जो है बात है कि फर्स्ट पेपर के अंदर आपको फ़र्स्ट सेमेस्टर में कितना कुछ पढ़ना है, ये आपको यहाँ पर देखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपके फर्स्ट पेपर के अंदर पाँच यूनिट है, ठीक है। कितनी यूनिट है? पाँच यूनिट है। अब इन पांचों यूनिट syllabus सेम यही रहेगा, वैसे इसका आधा आपका फ़र्स्ट सेमेस्टर में पूछ लिया जाएगा, अर्थात ढाई यूनिट आपके फ़र्स्ट सेमेस्टर में रहेगी और ढाई यूनिट आपके सेकंड में रहेगी। अर्थात फ़र्स्ट सेमेस्टर में आपका ऑर्गेनिक chemistry में syllabus रहने वाला है स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग, आइसोमेरिज्म और एल्किन, ये आपके जो है फ़र्स्ट सेमेस्टर का syllabus रहने वाला है। सेकंड सेमेस्टर का रहेगा आपके एल्काइन, थर्ड यूनिट से एल्काइन ले लेंगे और चौथी ले लेंगे यूनिट और पांचवी ले लेंगे, ठीक है। चक्रीय एल्केन अर्थात साइकिल एल्केन एंड एरोमेटिकता एंड एल्किल एंड एरिल हैलाइड, ठीक है, इनके बारे में आपसे पूछा जाएगा। ये हो गया फर्स्ट पेपर का आपका, ठीक है। अब देखिए सेकंड पेपर की बात करूं मैं, आपका chemistry का फिजिकल chemistry का जो है आपका सेकंड पेपर है। इसमें देखिए फिजिकल chemistry में आपके जो है पहला है मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स, ठीक है। फर्स्ट यूनिट आपकी ये होती है, आपके इसमें चार यूनिट है, चार नहीं इसमें पांच यूनिट है, मैंने एक यूनिट को जो है कंबाइंड कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर इसलिए किया है क्योंकि सेमेस्टर का सिस्टम आपके है ना, तो उसमें थोड़ा सा कंबाइंड का सिस्टम चलेगा। अर्थात आपकी जो तीसरी और चौथी यूनिट है ना, उन दोनों को थोड़ा कंबाइंड किया है मैंने। यहाँ पर देखिए मैंने किया है gases concept, liquid state and numerical properties, इसको एक कर दिया। पहले ये अलग था, liquid state and numerical properties जो है अलग यूनिट थी आपके, तो टोटल हो जाती थी पहले पाँच यूनिट, अभी मैंने चार यूनिट की है। अर्थात आपको जो है दो दो यूनिट पढ़नी है, ठीक है। फ़र्स्ट सेमेस्टर में दो यूनिट आएंगी और सेकंड में दो आएंगी, ये देख लेना। और आपने जो अपनी पुरानी बुक है ना वही रहेगा syllabus, उसमें सेम syllabus है जो मैं आपको बता रहा हूँ। पुरानी बुक खरीदना आप, उनमें यही syllabus आपको मिलेगा, ठीक है। अब उनमें देख लेना आपके फ़र्स्ट सेमेस्टर में जो है दो यूनिट आएंगी, ऊपर के दो यूनिट देख लेना। जो तीसरी यूनिट है ना उसको फिफ्टी फिफ्टी आपको कर लेना है। ये हो गया आपका फिजिकल chemistry का। नेक्स्ट देखते हैं इनऑर्गेनिक chemistry. इनऑर्गेनिक chemistry में आपके वही पांच यूनिट आप मैंने यहाँ पर रखी है, क्योंकि इसमें एस ब्लॉक और पी ब्लॉक जो है इनको मैं कंबाइंड करता ना तो भी आ, कोई मतलब नहीं था, तो इस वजह से फर्स्ट और सेकंड यूनिट आपको पढ़नी है फ़र्स्ट सेमेस्टर में, ठीक है। फर्स्ट आपका जो सेमेस्टर होगा उसके अंदर पहली और दूसरी यूनिट तो पढ़नी ही है, और जो तीसरी यूनिट है एस ब्लॉक एलिमेंट्स, ठीक है, यह आपका पूरा होगा, ठीक है। फ़र्स्ट सेमेस्टर के अंदर आपको तीन यूनिट पढ़नी है, सेकंड सेमेस्टर के अंदर पी ब्लॉक कंपाउंड और न्यूक्लियर chemistry पढ़नी है, क्योंकि यहाँ पर जो न्यूक्लियर chemistry जो है आपकी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मानी जाएगी और यहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा आएंगे सेकंड सेमेस्टर में। नेक्स्ट देखिए बात करें हिंदी में देख लेना, हिंदी मीडियम वाले आयनिक ठोस धात्विक बंधन और सप्ताह अंतःक्रिया सह संयोजन बंधन, एस ब्लॉक तत्व और पी ब्लॉक यौगिक परमाणु रसायन, इनके बारे में आप देख लेना, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करूँ मैं बोटनी। बोटनी के अंदर आपको कितना syllabus जो है यहाँ पर पढ़ना है वो अपन बात करेंगे फ़र्स्ट सेमेस्टर के लिए, ठीक है। अब आपके जो है टोटल बोटनी का syllabus तो ये रहा, देखिए टोटल आपके बोटनी में ये टॉपिक है, इनके बारे में आपको पढ़ना होता है। अब इसका जो है फिफ्टी परसेंट देख लेना आप, फिफ्टी परसेंट यहाँ पर बता दूं मैं आपके जो है टॉपिक है ecology, plant anatomy, plant physiology, plant embryology, biology and diversity of seed plants. तो ये जो है टोटल आपके ये टॉपिक हैं, इनमें से आपको जो है फिफ्टी परसेंट टॉपिक क्लियर करने हैं, ecology, plant anatomy, plant physiology, ठीक है, ये ले लेने हैं। और यहाँ पर जो है प्लांट एम्ब्रियोलॉजी को आपको ले लेना है फ़र्स्ट सेमेस्टर के लिए। सेकंड में आपके यहाँ से और यहाँ तक हो जाएगा प्लांट एवोल्यूशन, एनवायरमेंटल स्टडीज़ और बायोटिक, इसके बारे में आप देख लेना, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करें जूलॉजी, हिंदी मीडियम वाले देख लेना हिंदी के अंदर, बाकी हिंदी मीडियम के स्टूडेंट इतना जानते हैं, इंग्लिश syllabus तो वो इंग्लिश में ही देखते हैं, मेरे को जहाँ तक उम्मीद है, क्योंकि जो है मैं खुद हिंदी मीडियम से हूँ तो इस वजह से हिंदी मीडियम थोड़ा हार्ड पड़ जाता है, ठीक है। हिंदी में आ, आपका एक दिमाग होगा कि इंग्लिश हार्ड पड़ जाती है, परंतु रियल ये है कि इंग्लिश नॉर्मल होती है, हिंदी बहुत हार्ड पड़ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आपके बोटनी, वो सॉरी जूलॉजी, जूलॉजी के अंदर फुल syllabus तो आपका ये रहा, इसके बारे में आपको देखना है। तो यहाँ पर देख लीजिए, पारिस्थितिकी, सूक्ष्मजीव विज्ञान, जैव रसायन और जीवन का सेलुलर आदान आधार सॉरी विकास और अनुवांशिकी, कोशिका एवं आणविक जीव विज्ञान, वन्य जीव फोरेंसिक और माइक्रोबियल विविधता और जीव मंडल, ठीक है, इनके बारे में है। इसमें से आपको फिफ्टी परसेंट यहाँ पर टॉपिक ले लेने हैं, ठीक है, अपने हिसाब से ले लेना आप, है ना, मैं बताऊंगा आपको। देखो ecology, microbiology, biochemistry and cellular basic of life और evolution and genetics, cell and molecular biology, यहाँ तक आप देख लेना, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट आपका तीन तो ये बच गए, और आपका जो syllabus में उसमें दो और आपको बुक में मिलेंगे जो मैंने यहाँ पे ऐड नहीं किए हैं, ठीक है। ये तो हो गया फ़र्स्ट ईयर का।
इसके बाद में आपके जो है इंग्लिश और हिंदी आ जाती है, ठीक है। दोस्तों इन तीनों subject chemistry, botany and zoology के अलावा फ़र्स्ट ईयर में आपको हिंदी और इंग्लिश का पेपर भी देना होता है। और Hindi and English BSc first year syllabus PDF आपको डाउनलोड करनी है तो डाउनलोड नाउ पे क्लिक करना है, ठीक है। ये किस तरीके से मैंने सेट किया है ये मैं आपको बताऊंगा। देखिए सबसे पहले आपको जो है यूट्यूब, यूट्यूब पे से इस वीडियो को देख लिया आपने। अब क्या करना है, गूगल पे जाना है और गूगल पे जाके आपको लिखना है Science Foundation डॉट कॉम। क्या? S C I E N C E science foundation, F O U N D A T I O N, science foundation. आगे आपको डॉट कॉम लगाना है, ठीक है। जैसे ही आप Science Foundation डॉट कॉम लगाते हो तो आपके सामने अपनी जो है यूट्यूब चैनल की जो है वेरीफाइड वेबसाइट आपको मिलेगी, उस पर आपको जाना है और वहाँ पर syllabus चेक करना है, ठीक है। वहाँ पर आपको BSc 1st year का syllabus मिलेगा। कहाँ पे? आपके सामने कुछ इस तरीके से खुलेगा, उसमें आपको थ्री डॉट पे यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। थ्री डॉट पे क्लिक करते ही आपको BSc 1st year पे क्लिक करना है। अभी मैंने क्या है डाटा बंद कर रखा है, इस वजह से यहाँ पर खुल नहीं रहा है। BSc 1st year पे क्लिक करोगे आप तो आपको जो है यहाँ पर syllabus, BSc 1st year के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। तो आप इस तरीके से जाके अपना जो है syllabus वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। लिंक दे रखी है, इस पोस्ट को जैसे ही खोलोगे पढ़ लेना, आपको समझ में आ जाएगा। नीचे डाउनलोड नाउ का सिस्टम मिलेगा, वहाँ से डाउनलोड कर लेना आप, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अगर आपको थोड़ी बहुत भी ये क्लास अच्छी लगी हो तो।